हम लोग बात कर रहे थे बहुतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट किलास में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने पठारों के बारे में बात की थी पठार के बारे में बिस्तार से चर्चा की थी आज की इस किलास में हमें जीलों के बारे में बढ़ना है और इस किलास को भी हम लोग बिस्तार से ही देखेंगे और याद रखिए सभी किलास से आपकी UPSC, Civil Service और आपके State PCS को ध्यान में रखते हुए कबर की जा रहे हैं तो अगर आप लोग भी किसी भी Government Exam की तैयारी करें या School टाइम में है, College टाइम में है, अगर आपके एकजाम में भी बहुत एक भूगोल से जीलों से questions पूँचे जाते हैं, तो एक किलास में आप लोगों के लिए भी महत्पूर्ण हो सकती हैं और याद रखिए जो prelims का आपका syllabus है न, चाहे वो इतियास हो, चाहे आप देखे भूगोल हो, समीधान हो, अर्थवस्ता हो, बिग्यान हो, उन सब को cover करवाये जा रहा हैं, तो इसके लिए एक special playlist सूची बना दी गई है, जिसका नाम रखा गया है UPSC and State PCS Prelims Special Classes के नाम स तो पूरा silver सा आप लोगों को यहाद cover मिल जाएगा, यहाँ जाकर आप लोग एक-एक class को देख सकते हैं, आप लोग अपनी screen पर जीलों को देख भी रहें, कुछ और आप लोग जीलें देख लीजे, यह आप देखे जीलें आपको दिखाई दे रही हैं, अगर आप लोग दूसरी विशेशता यह भी होती है, कि उनमें इस्थाइत होता है, और सामान रोप से जील भूतल की विस्तित गड़े हैं, जिनमें जल भरा होता है, और जीलों का जल प्रया इस्थिर होता है, यानि कि एक जगह रुका होता है, तो इनी के बारे में पढ़ना है हमें, और किसे बाद हम लोग भारत की कुछ मात्पूर आपकी जो जीले हैं, उनको भी हम लोग देख लेंगे, कहां किस तरह की हैं, और विस्तित में कौण कौण सी जीले मात्पूर हैं, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे, तो प्रेलेम्स के पॉइंट वीज से भी आपका कापी मा पूर्ण हो जाएगा वंडे लेवल पर तमाम exam होते रहते हैं आपके state level पर भी तमाम exam होते हैं तो उन्हें में भी questions भूछ लेता है की जील काहा है किस राज में किस देश में तो वह भी point आप लोगों को इस class में मिल जाएंगे तो आप देखेंगे भूतल पर विसाल जल्युक्त गर्थ को जील की संग्या दे गई है और इनका आकार छोटा और बड़ा दोनों हो सकता है बहुत बड़े बड़े जील आपको देखने को मिलेंगी बहुत छोटे भी जील देखने को मिल जाएगी साथ ही साथ इनकी इस्तिति कहीं भी हो सकती है और ऐसी दसा में इनकी अर्थमूर परिभासा और व्याक्या करना अतिंद कठिन काम है कठिन होता है और बास्तों में जीले भी भूपटल का इस्थल रूप ही है और अनिस्थल रूपों की भाती इनका विसलेशन किया जा सकता है जेल सब्द उच्चा उच्चारन से मस्तिस्क में एक पित्यात्मत बोध होता है भली उसे सब्द जाल और तरक जाल से भरांती पूर्ण बना दिया जाए भूतल पर बिदमा जल युक्त इस्थिर भाग जो इस्थल खंडों से गिरा है उसे आप लोग जील कहा जाता है क्या कहते हैं जील कहते हैं देख लिए ज़ बरा हुआ है और यह आप देखे रहे चारों तरफ इस्ठल्कन लगा हुआ है ठीक है जमीर लगी हुई है तो इसी की बात हो रही है और परंदु कुछ बिद्वान जीलों को इस्थिर नहीं मानते हैं जीलों का उद्भाव एवं विकास होता है जिनमें तल चटों का जमाव होता है और उत्थान से समीपी स्थलों के बराबर हो जाती है और इस पिकार इस्थिर भाकी कल्पना नहीं किये जा सकती है और परुक चुरूप से यह माना जाता है कि अतीत में भो सन्नितियों बड़ी जीलें थी जो बड़े बड़े इस्थल पिंड़ों के मद्ध स्थित थी और जीलों की स्थिती उच्च परवर्तिय भाग, पठारी मैदानी, समुद्र तटिय भाग, आदी किसी भी भाग पर हो सकती है हिमालाए की मान सरोबर जील, वैकाल जील आप देखेंगे सरवाधिक गहरी जील देखने को मिलेगा तंगानिका, चाड, मिसीगन, हीूरन, अरल समुद्र, खारा पानी की जील, वेक्टोरिया, ताजे पानी की जील, लेक सुपियर, कैस्पियन सागर, डल जील, बूलर जील, आदी जीलें भी भी भागों में आपको देखने को मिलेगी तिबध पठार में इस्तित्ध तिष्जील कोंसी है, तो आप कह देगे कि तिबध में पठार में इस्तित है, इसका क्या नाम है और इसका समुद्र तल से तेरे सो फेट नीचा है, यदि जीलों की बितरण को हम लोग देखे जाए, तो निम्नांग की चेत्र इस पर ठोते हैं इसमें हिमानी पिदेश, परवतिय उच्च पिदेश, आद्य पिदेश, समुद्ध तटिय चेत्र, वाड का मैदान और रिफ्ट घाटी चेत्र और इसमें अगर जीलों की विसेस्ताओं की अगर बात करें तो परवतों, पठारों, भूसानितियों की भाती जीलों का उद्भाव और विकास होता है यानि कि जील भी बनते हैं फिराक्तिक कारण भी है और आप देखें कीखी मानो जनित भे है और एक परिवर्तन मंडल होते और भूसानितियों की भाती इनमें नदिया मलवा का निच्छेप करती है इन मलवा से परिपूर्ण होकर बिलुक्त हो जाती है और इस पेकार इनके एक जीवन चेक का इतिहास होता है और जीलों को निम्नांकित बिसेस्ताएं हैं जीलों की कहने का सीधा से मतलब एह है कि इ बराबर हो जाएगी जमीन के समतल हो जाएगी पानी ही नहीं बचेगा वहां तो उसका काम खतम हो गया जीलें समुद्ध तल से भी नीचे से लेकर परवत्मों पर हजारों मीटर की उंचाई तक पाई जाती हैं और जीलों की आकार गहराई में भिन्न होती हैं कुछ जीलें मौसमी और सदा बहार होती हैं कुछ जीलों में सदेव जल बिदमान होता है और इसके विपरीत कुछ जीलें गर्मी के मौसम में सूख जाती हैं जीलें उतली एवं गहरी भी होती हैं कुछ जीलें अतंत गहरी होती हैं जैसे बैकाल जील आप देखेंगे 1600 मीटर इसका प्र पिरवेश द्वार से जल जीलों में जाता है और निकास द्वार से जीलों से जल वाहर आता है कुछ जीले खारी होती है तथा कुछ स्वक्ष जीले होती है जिसमें जल का पिरवेश तो होता है परन्तु निकास द्वार नहीं होता है यह जीले खारी जीले होती है और भारत की सांभर और पंच भद्रा चिलका जील खारी जीले की उधारन है यह याद रखे गाए खारे जीलों की याद रखे और मीठे यानि की ताजे पानी की जीलें याद रंखेगा यह आप देखते हैं कि कई बार option में दे देता है कि इन में से कौन सी खारे पानी की जील है या ताजे पानी की जील है तो यह आप लोग याद रखेगा इसके विपरी जिन जीलों में निकास द्वार होता है विस्वक्ष जल जीले होती है अब आप देखे पानी बहता जा रहा है निकलता जा रहा है एक तरफ से आ रहा है दूसरी तरफ से जा र और एक जगे आप देखेंगे पानी भरा रहेगा तो वो खारा हो जाता है ठीक है और जीलों के खारेपन को आसपास की चट्टाने भी प्रभावित करती हैं जीलों की सरचना पर जल की मात्रा अत्वा जल इस्तर जल बर्सा बास्वीकर्ण तली की सरचना आधी का प्रभाव भी आपको देखने को मिलता है इनकी भिन्नता के कारण जीलों का जल इस्तर भिन्न होता है और भूतल पर गर्थ अत्वा बेसिंग की उपस्तिती या उसमें जल भरने की सुविधार जील के लिए एक आवस्यक और अनिवार सरत है भौम जल इस्तर का प्रभाव जील के जल क प्रपरता है यानि की भूमे के जल का भौम जल इस्तर यदि जील की तली से उंचा है तो इसमें जल की मातरा अधिक आपको देखने को मिलेगी और इसी पकार बरसा की प्रकिटी तथा हिं दर्वण भी जीलों की जल की मातरा को प्रभाविर करते हैं एक बात यहां और पता हो ना तो civil service की तरह है आप देखते हैं कि आपके राज्यों में state PCS का exam होता है जैसे UP में UP PCS विहार में विहास PCS राजिस्तान में राजिस्तान PCS मद्दपदेश में मद्दपदेश PCS MPPSC की बात कर रहा हूं इसी तरह कि तमाम राज्यों में state PCS का exam होता है और NCEIT बुक से पढ़ने से आपका बेस मजबूत होगा आप लोग बहुत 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 तरीके से समझ पाएंगे ठीक है और अब आप देखेंगे जीलों का परगी कारण अगर हम लोग देखें किलासिफिकेसन ओप लेक्स का तो जीलों में जल की प्रकिटी उनका आकार पिकार उंचाई जल की मातरा निर्माण पिक्रिया नियाम निर्मानक कारक आधी की भिन्नता होती है और जिस कारण जीलों में भिन्नता देखने को मि की लिटी है और इसी का आधर पर जीलों का बर्ल्गी कांड किया जाता है सबसे पहले आप देखेंगे कि उचाही का आधर पर जीलों को भात अगया meidana मैदानी मत्लब कहने के मतलब है कि मैदान में देखने को मिलेगी और फिर आप देखेंगे कि इसमें आगे आप लोगों को पठारी जील देखने को मिलेगी, मरुस्तली जील देखने को मिलेगी, हिमानी जील देखने को मिलेगी, समद्ध तटिये जील देखने को मिलेगी, फिर आप देखेंगे कि जल की परकिती के अधार पर भी जीलों को बाटा गया है सौक्च जल, अत्वा ताजे पानी की जील, खारे पानी की जील, इसमें आप देखेंगे खारे पानी की जीलों में छारीय जील होगी, कड़वी जीले होगी, मिस्तरे जील होगी, बॉरेक्स जील आपको देखने को मिलेगी, निर्माडक कारकों की अधार पर भी जीलों को बाटा गया है, तो हिमानी कि जील है, हिमानी अपर्दित जील है, हिमानी निच्छेपित जी जील, जलोड़पंक जील, डेल्टाई जील, पवनकित जील, यानि कि पवनों के द्वारा बलुका इस्तूप जील, ज्वाला मुकी जील, यानि कि आप देखे ज्वाला मुकी के द्वारा जो जीले मनाई गई हों की, क्रेटर जील, अब आप देखते हैं कि जिसमें से लावा निकलता है ज्वाला मुकी में ज्वाला मुकी के जरिये पर आप देखते हैं कि वो सुस्प पड़ जाता है निकला बंद हो जाता है उसी में आप देखेंगे जल भर जाएगा तो उसी को आप लोग ज्वाला मुकी के द्वारा द्वारा निर्मे जील कह देंगे बनाई गई जीलों की बात हो रही है नदियां अपनी अपरदनात्मक और निच्छेप तात्मक किरियाओं के द्वारा जिन जीलों का निर्माद करती है उसे नदी के जील की संग्या पैदान की जाती है अब आप देखेंगे कहीं निच्छेप के द्वारा या आप देखेंग यह सीधी नजी दा रही है माली जे कि यहां कोई गड़ा बना दिया उसमें आप देखेंगे उसके जरीय भी एक जील बन गई और माली जे कहाँ निच्छेव कर दिया और वहाँ आप देखेंगे पानी भरने लगा तो आप देखेंगे निच्छिप कहने का मतलब है कि नदी के द्वारा बहाकर लाए गए कुछ आउसादों को वहाँ छोड़ देना तो आप देखेंगे वहाँ जो जील बनेगी तो उसे नदी के द्वारा ही माना जाएगा किसी विशेष परिस्तिती में नदीया जब अपरदन द्वारा बहुत बड़े गर्द का निर्मार कर देती है और नदीयों को अगर आप लोगों ने देखा होगा तो उहाँ आप लोगों ने देखे होगे बड़े बड़े गड़े हो जाते हैं तोनी की बात हो रही है अत्वा निच्छिब द्वारा मलवा की विसाल रासी जमा कर देती है तो जल की अधिक मात्रा एकतित हो जाती है और जील का रूप धारण कर लेती है जिसे नदी के जील कहा जाता है नदी के द्वारा बनाई हुई जील कहा जाता है ये निम्नांग के जील नदी के जील हैं महत्पूर यह इसमें आप देखेंगे चापाकार अध्वा गोकुर जील नदियां मैदानी भागों में बिसर्फों का निर्मार करती है और बिसर्फों में जब घुमाओ अधिक होता है तब इसमें जल की अधिकता हो जाती है तब नदी अपने परफ टमीं जल भर जाता है और ज 1 गोकिर जील की संध्या संग्या दी जाती है इस का जाल गाय के खुर की भाति होता है गाय की खुर देखते गर के पाओं की बात हो रही है अब मारे यह देखे आप लोगों को वता यह आप देखेंगे नदी बहर रही है इस तरह कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ आप देख रहे हैं यह चूट गया ना यहाँ जो पानी भरा हुआ है तो इनी की बात होती है फिर आप देखते हैं कि डेल्टा जो नादी डेल्टा बनाती है तो डेल्टा वाले हिस्ते मे भी इस तरह की आक्तियां बन जाती हैं उन्हें डेल्टा जील कहते हैं नदियां अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माड करती हैं और मुहाने पर अनेक साखाओं में विभाजित होकर तटवर्ती भागों में तल छटों का निच्छेप करती हैं और डेल्टा की बीच- तो नदील्टा में पॉंचाश्टियन जील निल लंदी में डेलटा में महे जील इसमेकार की जीलों का उधारन देखने को मिलेगी मौहाना कहने के मतलब यह नदी आ रही है एक जगे तो कहीं मिलेगी वहीं आप देखेंगे कि उसके निच्छेव के द्वारा उसके आप जो जील बनेगी उन्हीं जीलों की बात हो रही है ठीक है अब आप देखेंगे कि रिप्ट निर्मिट जील तो नदी मार्ग में रिप्ट के निर्मार से बनी जील को रिप्ट निर्मिट जील की संग्या पिदान की जाती है और बास्ताव में नदीयों के प्रभा मार्ग जब सघन जंगलों के मद्द से होता है तब वैक्ष के तने डालियां लताएं पत्तियां आदीस के जल के साथ प्रवाहित होने लगती है और जहां कहीं इनका मार्ग अपेक्षा के तंग हो जाता है वहां एफश जाते हैं और जल इनके नीचे ऊपर बीच से धीरे-धीरे प्रवा होता है और इसे आप लोग रिप्ट निर्मित जील कहते हैं यहां आप लोग देख लीजे देखिए नदी जैसे बहर रही है गोकर जील की बात हो रही है तो यहां आप देखेंगे कि यहां जो छूट जाता है स्थान इसमें जल भर जाता है इसी को आप लोग गोकर जील कह पहलाता है और इसमें जब जौला मुक्री यानि के लावा निकलना बंद हो जाएगा तो इसमें जो जल भर जाएगा उसके द्वारा आप देखते हैं जौला मुक्री जिल का निर्माड हो जाता है तो यह चोटी-चोटी बाते हैं इने जरूर आप लोग याद रखिएगा य उसी को आप लो क्या कह देते हैं डेल्टा जील कह देते हैं ठीक है गोकोर और डेल्टा जील हैं ये सब रिप्ट निर्मित जील पूर्टा एस्थाई होती है और जब कभी नदी में जल की मातरा अधिक हो जाती है अत्वा लकडियां सरगल जाती है अत्वा घुलन किरिया इसमें छिद्द का निर्मार हो जाता है तब रिप्ट तूट जाता है और तीबेबेग से जील का पानी बहने लगता है और नांग नदी पर बनी अंबा चरी जील महराष्ट इस्पिकार की जील का पिरमुक उधारन है तो एने उधारन भी आप लोग दे सकते हैं जब आप लोग कहीं लिख रहे हों आओ नमन कुण जील नदीयां आपने जल मारग में पिरपातों का निर्मार करती है जल पे पातों के बारे में आपनों ने सुना होगा उँचाई से जल गरने के कारण अनेक जल गरतीकाओं का निर्मार होता है अब आप देखें उपर से कोई नदी गर रही है तो गड़े भी तो होंगे जमीन में तो उनी की बात हो रही है जल पे पात पीछे हटता जाता है और जल की गरतीकाओं का विकास होता जाता है और धीरे धीरे अनेक गरतीकाओं परसपर मिल जाती है और एक बिसाल कुंड का निर्मार हो जाता है और बाद में कुंड जील का रोब धारन कर लेता है एक आप देखेंगे जलोड पंक जील जब पहाडी चेत्रों को छोड़कर नदी मैदानी चेत्रों में पिरवेश करती हैं तो यह जलोड पंकों का निर्मार करती है और कभी-कभी जलोड पंक में तलचट की विसाल रासी जमा हो जाती है और नदी का मार्ग आउरोध हो जाता है और जलिकतित होने से जहील का यहां भी निर्मार हो जाता है इसे जलोड पंक जहील की संग्या दी जाती है पूरवी केलिफॉनिया की ओविन से जहील इसी का उधारन आप लोगों को देखने को मिलेगा जो जल पेपात के द्वारा आउनमन कुंड आप लोग देख रहे है ना इस तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा तो इस तरह की आगरती देखने को मिलती है तो इस तरह से आप देखेंगे कि नदीयों के द्वारा जो जहीलें बनाई जाती है उन्हें आप लोगों ने देख लिया है अब चलिए आप लोग हिमानी जीलों को देख लिजे हिमानियों के द्वारा जो जीले मनाई जाती है हिमानी के अपरदन और निच्छे पिक्रिया से निर्मित जील को आप लोग हिमानी के जील की संग्या फिदान की जाती है अब आप हिम नद अपरदन के द्वारा विस्तत गाटी में चोटी चोटी बेसिन का निर्मार कर देता है और हिम दिर्वंड से इसमें जल भर जाता है यही जील का रूपधारन कर लेता है और इसी पिकार हिमोर के निच्छिव से हिम नदियां और हिम नदों का मार्ग आवरोद्ध हो यूग हुए थे और तामान का उताव चड़ाव हुआ था और फलसोरूप अधिक संख्या में जीलों की निर्माड हुआ था और वर्तमान समय में उत्री अमेरिका की उत्री भाग और इूरियसिया की उत्री भाग में हजारों की संख्या में जीलों का निर्माड हुआ है यहा आप देखेंगे और यह आप देखेंगे और यह आप देखेंगे बीच में गड़्डा बन जाएगा इसमें जल भर जाएगा हिमानी के दुवारा जो होगा उसी को आप लोग हिमानी जील कह देने के यह आप देखेंगे सारक जील है सारक जील आपको देखने को मिलेगी इसी दिया गया है उत्तरी धुर्प की चत्तुर्दिक इस पेकार की जीले विस्व में सबसे अधिक पाई जाती है और इस पेकार गड़वाल हिमाले में अनेक चोटी-चोटी जीले सत्व पंत जील ये आप देखेंगे 4405 मिटर हेमकुंद साहिब और आप देखेंगे 4329 मिटर अरवा ये 3904 मिटर कैदार ताल ये आप देखें 425 मिटर और आप देखेंगे 270 जीलताल ये 3584 मिटर सहस्त ताल ये 4572 मीटर रॉन सारा ताल सब्त रिसी ताल आदी आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेंगी ठीक है तो यहने भी आप लोग याद रखेएगा इमानी के दुवारा जो बनाई जाती है जील उनकी बात हो रही है और ये आप देखेंगे तटी जील आप लोगों को दिखाई दे रही है यानी कि आप देखें कि तट के किनारे जो जील बन जाती है माली जी ये तट लगा हुआ है यहां से आप देखेंगे पानी आ रहा है और आप देखेंगे कि यहां भर जाता है और आप देखेंगे बापसी चला जाएगा जवार भाटा इस तरह के आते हैं उस समय निर्मित हो जाती हैं तो इसे को तटिय जील कर देते हैं समुद्री जील आप देखेंगे समुद्र के बीच में आप लोगों को देखने कुम लेगे कार्णे जील और इसी तरह से आप देखेंगे लेगोन जील जवारी फिरवेश द्वार लेगोन जील आप लोगों को देख रही है समुद्र तटिय जील रहती है तटीय जील की बात करें तो आप देखेंगे समुद्ध अत्वा महसागरिय तटों पर समुद्री लहरों के अपर्दन तथा निच्छेप से निर्मिज जीलों को तटीय जील की संग्या दी जाती है तटवर्थी चेत्रों में समुद्री तरंगे भीसर पिरहार के द्वारा अपर्दन करती हैं जहां पर अपेक्चकित मुलायम चट्टाने होती हैं वहां घुसकर दूर दूर तक अपर्दन कर देती हैं और कभी-कभी छोटे से पिर्वेस द्वार से पिर्वेस कर इस्थल छेत्म पर बहुत अपरदन कर डालती हैं, और इसमें जो जल भरा रहता है, इसे जील की संग्या दी जाती है, भारत की चिलका जील इसकी काउधारन आपको देखने को मिलेगा, समुद्री लहरें निच्छेप किरिया द्वारा भी छीलों का निर्माड करती हैं, अब आप देखें समुद्री लहरें कुछ अपने साथ ला रही हैं, और तट पर छोड़ दे रही हैं, और आप देखें उससे जील का निर्माड होता है, और खाडी के दोनों सीरसों से निच निच्छेप किरिया चलती रहती है तब कलांतर में जील की रूब में जल बंद हो जाता है इसे लैगून की संग्या पिदान की जाती है लैगून जील की आपको बताया ना देखिए इसकी बात हो रही है ठीक है आप देखिए दोनों तरफ निच्छेप छोड़ देगा तो ब पारिये प्रवेश द्वार की संग्या दी जाती है इसे समुद्र का जल प्रवेश करता है इसमें जील में अब आप देखे एक तरफ जल का आने के लिए रास्ता खुला हुआ है तो उसी की बात हो रही है कभी तरवर्धी चेत्रों में दुईफों का निर्माड एक के बाद करमसा हो जाता है जिससे तट और दुईफ के मद्ध जल बंध हो जाता है और जिससे तटीय जील की संग्या दी जाती इस बेकार समुद्र के तट के सहारी प्रवाल भीतियों का निर्माड भी होता है और निच्छेप क्रिया से इस समुद्र सतय अत्वा इससे उपर आ जात से जील का निर्मान हो जाता है कभी कभी इसका कुछ बहुट समुद्रि Catherine गुला रहता है इस समुद्र का जल अंदर आ जाता है तो इसके जरूए भी आप देखेंगे यहां बन जाती है और जो circular रहे यहां C यह जील आपको देखने को मिल जाएगी, यह चारों तरफ आप देख रहे हैं, समुद्र आपको दिखाई दे रहा है, फिर आता है ज्वाला मुखी जील, तो अब भ्यानतिक सक्तियों की फलसरूप ज्वाला मुखी का उद्गार, लावा करने छेफ और सीतलन, और इसमें उत ज्वाला मुखी के जरिये लावा निकल रहा है, यह लावा एक समय के बाद आप देखें, लिकनना निकलना बंद हो जाएगा, और इसी में आप देखेंगे, इस तरह से जल भर जाएगा, इसी को आप लोग ज्वाला मुखी के द्वारा बनी हुई जील कह देते हैं, ठीक है, तो इसी क्रेटर जील की आप लोग संगया दे देते हैं, सहिकतरा जमेरिका की क्रेटर लेक, इसका उधारन आपको देखने क बहुत सारी गेसें भी रहती हैं, इनको हम लोग बात कर चुके हैं, ज्वाला मुखी वाले टॉपिक में, इसमें आप देखेंगे, बात में पानी भर जाएगा, उसी को ज्वाला मुखी जील कह देंगे, आप लोग ज्वाला मुखी उद्गार के फलसोरोप, फलसोरोप, जब लावा का प्रवा होता है, तब कभी-कभी नदी का मार्ग इसके ठंडा होने से अवरुद ही जाता है, और लावा की इस बांध की निर्मार से नदी का जल इकतित हो जाता है, इसे लावा बांध कहा जाता है, लावा बांध जील की संग्या प्यदान की जाती है, टाइ कि नदी के मार्ग में अवरोध हो जाएगा और अवरोध हो जाएगा तो उसमें जो जल भर जाएगा उसी की बांध हो रही लाबा बांध जील के नाम से आप लोग जान लेते हैं जो आलमकी के उद्गार से लाबा पठार अत्वा लाबा मैदान का निर्माण होता है पठार की जल भरने के लिए गड़ चाहिए, गड़ा चाहिए, वो किस तरह से गड़ा बन रहा है, उसी को आप लोग उसी तरह की जील कह देते हैं, पटल विरूपनी जील, भूगरविक बलों की छेतिज और उर्द्वाधर, संचलन के कारण भूग पटल में परिवर्तन होता है, औ और अंकिर्याओं की भाति स्थलखंड के कुछ भाग उपर उठना तथा कुछ पर आउवत तलित होना भी महत्पूर होता है, आउवतलित भाग में जलापूर्थी इसे जीलों का निर्माण होता है, इसे पटल विरूपनी जील कहा जाता है, और निम्नाव की पटल विरू जिद्वी के अंतर जात बलों की छेते संचलन से भूपटल की चट्टानों में बलन की किरिया होती है, बलन यानि की मोड जाना, बलन पड़ जाना, कुछ भाग अभी नती के रूम में उपर उठ जाते हैं, और कुछ भाग अभी नती के रूम में तलित हो जाते हैं, नीचे का निर्माड हो जाता है इसे अभी नतिये जील कहा जाते अपीका की एड़वर्ड गार्ज आदी जीलें इसका उधारन देखने को मिलेंगा अब आप देखे एक ऊपर इससा उठ गया एक नीचे बना रहा उसमें आप देखे नीचे बाले में पानी भर गया इसी जील की बात हो रही है रेपट गाटी जील भूखरवी बलों के चेतित संचलन से चट्टानों में खिचाऊ उत्पन होता है और चट्टानों में भरंस उत्पन हो जाती है और कभी-कभी दो भरंसों की मद्द का भाग नीचे धस जाता है और आउतलित भाग में जल भर जाने से जील का निर्माड हो जाता है, इसे रिप्ट जील कहते हैं, अब आप देखें कि ऊपर इस तरह से आप देख रहे होंगे, और चट्टानों में भरंस और कभी कभी दो भरंस की मद्द का भाग नीचे माले जी ए समतल जमीन है, इसमें आप देख रहे हैं कि भरंस पड़ रही है, और आप देख रहे हैं कि ये बराबर खड़ी हुई है, अगल बगल, लेकिन बीच में आप देखेंगे कि नीचे धस जाएगी जमीन, तो उसी की बात हो रही है, और इसे रिप्ट जील की संग्या पिदान की गई है, ये जील ने लंबी अतवा छोटी और सक्री होती हैं, और आकार आउतलित भाग पर निर्भर करता है, मिर्ट सागर जॉर्डन घाटी आदी को रिप्ट जील सुईकार किया गया है, इसके अलाबा अफीका में अनिक रिप्ट जीले आप लोगों को देखने को मिलेंगी, इसे आप लोग देखिए, ये आसपास की जमीन बराबर है, नीचे दस गई, उसी की बात हो रही है, इसी को आप लोग रिप्ट घाटी जील कह देते हैं, भरन से जील फॉल्ट पर जाना, तो अंतरजाद बलों की 36 संचलन से पपड़ी की उपरी चट्टानों में तनाओ खिचाओ की सक्तियां कार करती हैं, और फलसुरुप चट्टा टल, स्पेंग लेक, आदी इसके उधारन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, आप लोगों ने बरंस गाटी के बारे में पढ़ा होगा, यानि कि दरार पढ़ जाना, और इसी दरार में आप देखेंगे, चुपानी भर जाएगा, उसी बरंस से जील कह देंगे, क्या कह द में महादूपी चबूतरों पर अनिक गर्थ रहते हैं और जब समुध्य तल का आउतलन हो जाता है तब महादूपी चबूतरी इस्थल की रूम में बदल जाते हैं और गर्थ जो जल युक्त रहता है वह अब जील की रूम में आप लोगों को देखने को मिलती है और इसे अलावा चटानों के सामोहेक इस्थानांतन से बनी अनेक लगू अधवा बड़ी आस्थाई अधवा इस्थाई जीलें पाई जाती हैं इनमें भूष इसकलन निर्मिट जील पंक प्रवार निर्मिट जील आदी आपको देखने को मिलेगी नदी बायू समुद्री लहरों के अलावा निछेब द्वारा बनस्पतियों लावा प्रवा जीवों भूष खलन आदी के द्वारा भी जीलें बनती हैं तब इनका अस्तित समाप्त हो जाता है और भूसानती जीलों तथा जीलों के विसरेशन से इसपष्ट होता है कि समय के इतिहासिक परिपेक्च में जील है एक बार आप लोग जीलों को देख लेजें तो सबसे पहले आप लोग भारत की जीलों देख लेजगा इनसे को जाएगा लेकिन आप देखेंगे प्रिलिंस में इस तरह के कुछंस पूछे जाते हैं कि यह जील कहां है या आप लोगों को नीचे क्रम से लगाने के लिए कह दिआ जाएगा राज्जों को लद्दाक में देखने को मिलेंगे फिर आप लोग जम्मू कस्मीर में डल जील फिर आप देखें बूलर जील भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है बैरी नांग जील मानस बल जील आप लोगों को जम्मू कस्मीर में देखने को मिल जाएंगे फिर आप लोग हिमाचल पिदेश में आ जाईए महराणा पृताप सागर रेनुका जील, चंद ताल जील पॉंग डेम जील आप लोगों को हिमाचल पिदेश में देखने को मिल जाएगी पंजाब में आप देखेंगे हरी की जील कंजीली जील आप लोगों को जीली जील आप लोगों को देखने को मिलेगी, उसके बाद आप लोग हिमाचल पिदेश देखी चुके हैं, उसके बाद आजाईए आप लोग उत्तराखन, नैनी ताल जील, देउताल जील, राकस ताल जील आप देखीगा, फिर आप हर्याना में आ जाईए, ब्रहम सरोवर आप लोगों को देखने को मिलेगी, फिर आप लोग उत्तर पिदेश में आ जाईए, एक कितम जील, सर सही, नवर जील आपको देखने को मिलेगी, फिर आप लोग राजिस्थान में, सामर जील, भारत की सबसे खारी जील है, और लूनक सागर जील, राज समंद जील आपको और पिछोला जील एक गुजरात में देखने को मिलेगी कहां राजिस्थान में आपको नल सरोवर जील देखने को मिलेगी फिर आप लोग मद्धिस में आएंगी तो भूच ताल आप लोगों को देखने को मिलेगा बिहार में काबर ताल, सिक्के में चुलामू जील और भारत की सबसे अधिक उचाई पर जील है फिर आसम में आप देखेंगे दिपोर जील और मेगालाय में आपकी उमियन जील और आप देखेंगे मनीपुर में लोकटक जील और आप देखेंगे तिपुरा में रोद्द सागर जील फिर उडिशा में चिलकार जील भारत की सबसे बड़ी लेगून जील है फिर आप देखेंगे आहन पिदेश में कोरीर्यू जील पुलीकट जील आपको देखने को मिलेगी महराष्ट में लोनार जील और करनाटक में आप देखेंगे आपकी एक तो अश्टमुदी जील है और बिमनाद जील है और सस्थम कुट्टा जील आपको देखने को मिलेगी एक बार फिर से बता देता हूँ याद रखिएगा हिमाचल पिदेश में भिर्गू मच्छियाल रेन्युका सूरजताल चंदिताल है और वहीं लगदाग में आपकी प्रोगॉंग तरसो तरसो मोरीड याद देखने को मिलेगा तरसो तरसो जुड़ा हुए यानि कि आप देखने लगदाग में पिर आपधिएक त्योगो चोटी चोटी और जील देखने को मिलेगा राजिस्थान में भी कई जीले हैं जिनमें आप देखें राज समंद्र जै समंद्र नक्की सांभर फते सागर लूनक्स लून करसर डीडवाना पिछोला आना सागर कुचा मन धेबर उसकर महराश में लोनार और पोवई जील है कर्णाटक में बैलांदूर केरल में बिमिनाड और अश्टमुडी सिक्कि में सौंग मा मनीपूर में लोक्तल उडिसा में चिलका तेलंगार में हुसेन सागर नागार जुन सागर आनपिदेस में कोलेरू पुलेकट तमिलाडू में कुडाई कनाल और काली वेली हरियाने में सूरच कुंड आपको देखने को मि देखने को मिलती है एक प्रेलम्स के पॉइंट वीव से बोल लाओ इनसे कुश्चन्स पूंचे जाएंगे वंडे एक जाम में डारेक्ट की कुश्चन्स पूंच लेगा चिलका एक लेगून जील है जिसका कारण इसका जलखारा आपको देखने को मिलता है पुलीटकट ज जील भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारी पानी की जील है यह भी याद रखिएगा कभी कभी समद्रा उसादों की कारण लेगून जीलों का मुहाना अवरोध हो जाता है ऐसे इस्तिती में लेगून जीलों का सागर से सीधा संपर्क नहीं हो पाता है जैसे उधारन के जीलों की चिस्तित कोलेरू जील है आपको ठीक है तो यह भी याद रखिएगा यह भी आपसे कुश्चन्स पूचे तो आप लोग बता सकते हैं और मानो और इनमित जील है गांदी सागर जील आप लोग देखते हैं मद्वदेश में राजस्थान में जवार सागर जील रा जील है आप लोगों देख लिजेगा अगर आप लोग केस्पियंस आगर में देखें केस्पियंस आगर भी आपकी जील ही है एक केस्पियंस आगर है इससे समद्धित अगर आप लोग छेत देखें तो रोस आप देखते हैं लगता है केस्पियंस आगर से कजाकिस्तान है तुर्कमिनिस्तान है अजर्वेजान है और इरान आपको देखने को मिलेगा और उसके बाद सुपियर जील यह आप लोगों को अमेरिका और करनाडा में देखने को मिलेगा कौन सी सुपियर जील ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा तो फियर जील आप लोगों को द बिनपैक जील, ग्रेट लेक सिजील, ग्रेट साल्ट लेक, लेक टिटी काटका, लेक चाड तंजानिया, लेक न्यासा, लेक विक्टोरिया, लेक तुरकाना, लेक ताना, अरलसी, लेक बलकास, लेक बाइकल, लेक लडोगा, और लेक बर्मेन, बर्नेर्ण और कैस्पीन सा याद रखेगा इनमें questions पूंच लेता है कई बार और छेत के अनुसार विस्की सबसे बड़ी जील आपका केस्पियंस आगर है जो A.C.A. में इस्तित है और पांथ देसों की सीमा से लगता है केस्पियंस आगर का चेत फ़ल अगर आद देखें तो आप देखेंगे 3,71,000 वर किलो मीटर में फ्हला हुआ है और अजरबेजान की राध्दानी बाकु समेथ कई सहर केस्पियंस आगर की कनारे आपको देखने को मिलेगा कैस्पियंस आगर में बोलगा नदी इवराल नदी आदी कई सामल है और छेती के अनुसार विश्की सबसे बड़ी दोसित पानी की जील सोपियर जील है जो उत्री अमेरिका में आप लोगों को देखने को मिलेगी और उत्री अमेरिका में महान जील आपको देखने को मिलेगी जिसमें 5 पिरमुक जील है और एरी जील उन्टारियो जील बेस्की सबसे गहरी जील बैकाल जील है जो रूस में आपको देखने को मिलेगा 1642 मीटर गहरी है और बैकाल जील बिसकी सबसे पुरानी जील बैकाल जील है और बैकाल जील बिसकी सबसे पुरानी सबसे गहरी और आयतन के अनुसार सबसे बड़ी जील है बैकाल जील को 1996 में युनेस को बिसकी धरोवर में सामिल किया गया था तो ये भी आप लोग याद रखेगा इसमें तो ये आप लोगों को मीठे पानी की जील आप देखी सुफियर जील आप लोगों को देखने को मिलेगी मीठे पानी यानी की सौप्छ जल की बात हो रही है ठीक है और फिर आप देखें विस्क की सबसे लंबी जील टंगानी का है जील है जो अफीका महादीब में देखने को मिलेगा टंगानी का जील की लंबाई 643 किलोमीटर है टंगानी का जील बैकाल जील के बाद दूसरी सबसे पुरानी गहरी और आयतन किर्मसार दूसरी सबसे से बड़ी जील है मैंत सागर जो एजरायल जॉर्डन सीमा पर आपको पितवी तल पर सबसे गहरी जल सेता है विसकी सबसे उची नोगा में दिरिश्टी से जील टीटी काका जील है यह भी आप लोग याद रखेगा यह दच्छी अमेरिका देश पेरू और बुलविया की सीम में याद रखेगा मिर्थ सागर आप लोग सुने होंगे यह इजरायल फिलिस्तिन बा जॉर्डन की सीमा पर अवस्तित है इसकी ओसत गहराई 120 मीटर यह विसकी सबसे निचली जील है और समद तल से इसकी उचाई पचीस सो फेटर और नीचे है यह विसकी दूसी सरवादि लवंता वाली जील है अराल सागर के बारे में याकजाकिस्तान उजवेकिस्तान की सीमा पर देखने को मिलेगे खारे पानी की जील है ठीक है वान लेक वान जील बिसकी सरवादिक लवंता वाली जील है तुर्की में आपको देखने को मिलेगी तो यह आप लोगों को याद रखना चाहिए इसमें और बैसे तो आप दिखें कि बहुत सारी जील है ब्रीसमे सरवादिक जीले कानाडा में देखने को मिलेगी जीलों का देश फिनलेंड को कहा जाता है यह भी आप देखते हूंगे लेक आयर औस्व्टलिया में आप जीलों को पढ़ा करिएगा बिस मैप के नाम से एक आपकी फिलेलिस्ट सूची बनी हुई है उसे कवर जरूर कर लेजे उनमें सबका हम लोगों ने मैप का साहर लेकर पूरा भुगोल पढ़ाया है वहां देखा गया है तो इनी से कुश्चन समूच लेगा और आप लोग आं जैसे तो आप लोग सलाह जरूर दे सकते हैं और मुझे लगता है कि देने चाहिए सलाह तो कुछ और भी सुधार कर पाएंगे मांचित के नाम से फिलेलिश सूची बनी हुई है उसमें बहुत सारी किलासें पढ़ी हुई है बिस्व का पूरा भुगोल आप देखेंगे उसी के जरीये पढ़ाये गया है तो उसे काफिए आप लोगों को मदद मिलेगी और मैप का साहला लेकर आप लोग जब कभी पढ करते हैं तो लंबे समय तक आप लोग याद रख पाते हैं अब आप देखें आप लोग पढ़ेंगे कि लट्डाग में एजíz या जमकत्य में आप देखा तो आप लोगों के याद रख पाएगई अच्छा में